नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का target with Alok online institute में। मैं एनके सिंह आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। आशा करूंगा कि पढ़ाई लिखाई का कार्य सुचारू रूप से चल रहा होगा और कहीं से किसी प्रकार की कोई समस्या आपको नहीं आ रही होगी। एलटी ग्रेड में जीएस की एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है और आप सभी लोगों को यह विदित होगा कि एलटी ग्रेड में विज्ञान विषय जीएस में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा आपकी परीक्षा में। तो मैं एनके सिंह आप सभी लोगों के साथ में विज्ञान विषय के साथ में जुड़ा रहूंगा और मेरा प्रयास ये रहेगा कि आपके परीक्षा में पूछे जाने वाले जीएस के खंड में जो भी विज्ञान से सवाल पूछे जाते हों उन सारी की सारी चीजों को बहुत ही अच्छे तरीके से समझा दूं, बता दूं। केवल और केवल इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि अच्छे तरीके से इस वीडियो को देखिएगा, उसके बाद आपको खुद ब खुद लगेगा कि नहीं, एक बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन होने वाला है ये आपके लिए। विज्ञान विषय में आज मैंने जिस टॉपिक का चुनाव किया है ये अपने आप में बहुत जटिल टॉपिक माना जाता है, बहुत कठिन टॉपिक माना जाता है, जिसका नाम होता है एंडोक्राइन सिस्टम, जिसका नाम होता है अंतःस्रावी तंत्र। अंतःस्रावी तंत्र एक ऐसा टॉपिक है जहां से सवाल हमेशा प्रतिवर्ष आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो आज मैं शुरुआत ही जटिल टॉपिक से कर रहा हूं ताकि आप अच्छे तरीके से विश्लेषण कर सकें कि आपके परीक्षा में पूछे जाने वाले जो प्रश्न आते हैं, जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, वो किस स्तर के पूछे जाते हैं और साथ ही साथ आपके पढ़ने का क्या लेवल होना चाहिए, वो भी आपको बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ जाएगा। बस केवल और केवल मेरी आवाज को अपने कानों तक जाने दीजिएगा, बाकी मेरी जिम्मेदारी रहेगी कि कैसे और किस तरीके से आपको सारी की सारी बातों को समझाना है, बताना है। तो शुरुआत करते हैं एंडोक्राइन सिस्टम से, यानी कि अंतःस्रावी तंत्र से बोलते हैं। Endocrine system, endocrine system, endocrine system को अंतःस्रावी तंत्र कहते हैं। हम एकदम बेसिक से स्टार्ट करेंगे। मैं ये मानकर चल रहा हूं कि आपको विज्ञान विषय में कोई समझ नहीं है, शून्य समझ है आपकी, और उसी स्तर से मैं शुरुआत करूंगा। बेसिक से धीरे-धीरे करके कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए मैं जटिलता की तरफ बढ़ूंगा। अंतःस्रावी तंत्र क्या है, एंडोक्राइन सिस्टम क्या है, इसको हम बाद में देखेंगे, समझेंगे। पहले एक शब्द आप समझिए अच्छे ढंग से, क्योंकि यह शब्द आपके इस पूरे चैप्टर में बार-बार आने वाला है। और वह शब्द क्या है? वह शब्द है ग्लैंड्स, यानी जिसको हिंदी में आप क्या नाम देते हैं, हिंदी में आप नाम देते हैं ग्रंथि।
ये ग्रंथि नाम की चिड़िया क्या है, ग्लैंड्स किसे कहते हैं, पहले इसको समझो ध्यान से। ग्लैंड्स का मतलब क्या होता है, ग्रंथि का मतलब क्या होता है। अगर आपने हिंदी में थोड़ी सी भी अच्छी समझ होगी आपकी, तो आप ये जानते होंगे तद्भव और तत्सम, और तद्भव और तत्सम में आपने गांठ शब्द का परिमार्जित रूप जो सुना होगा उसी को बोलते हैं ग्रंथि। यानी कि हमारे शरीर में कोशिकाओं का एक ऐसा जटिलतम समूह, हमारे शरीर में कोशिकाएं जब बहुत ढेर सारी कोशिकाएं एक स्थान पर इकट्ठा हो जाती हैं तो इसी संरचना को विज्ञान में ग्रंथि कहा गया है। जब हमारे शरीर में बहुत ढेर सारी कोशिकाएं एक गांठनुमा संरचना में बदल जाती हैं तो इसी संरचना को हमारे शरीर में, हमारे विज्ञान में क्या कहा गया है, ग्लैंड्स कहा गया है, ग्रंथि कहा गया है। अब इन ग्रंथियों की अपनी एक विशेषता होती है। क्या विशेषता होती है इन ग्रंथियों की? यह विशेषता होती है कि इन ग्रंथियों से विशेष प्रकार के रसों का सिक्रेशन होता रहता है, विशेष प्रकार के रासायनिक पदार्थों का स्रावण होता रहता है। इन ग्रंथियों से ही, जो भी ग्रंथि है, अगर ग्रंथि शब्द किसी भी समूह के आगे लग गया, किसी भी संरचना के आगे लग गया, तो एक चीज दिमाग में क्लिक हो जाना चाहिए, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए कि अगर किसी भी चीज के आगे ग्रंथि लग गया तो वह किसी न किसी चीज का स्रावण करेगा, किसी न किसी रासायनिक पदार्थ का स्रावण करेगा, किसी न किसी रासायनिक पदार्थ को सिक्रेट करेगा। अब वो कौन सा रासायनिक पदार्थ होगा अभी मैं उस पर बात करूंगा, लेकिन मैं अभी ग्रंथि के विषय में समझा रहा हूं कि ग्रंथियां ऐसी होती हैं जिनसे एक विशेष प्रकार के रासायनिक पदार्थों का स्रावण होता रहता है। अब विज्ञान में तीन प्रकार की ग्रंथियां हैं। तीन प्रकार की ग्रंथियों को आपको पढ़ना है। ग्लैंड्स जो होती हैं वो तीन प्रकार की होती हैं। एक एक करके सारी की सारी चीजों को एकदम विधिवत ढंग से समझते चलते हैं, क्रिस्टल क्लियर करते चलते हैं। ग्रंथियां कितने प्रकार की होती हैं? ग्रंथियां तीन प्रकार की होती हैं। विज्ञान में ग्रंथियों के विषय में अगर आपको जानना है तो याद रख लीजिएगा, ग्रंथि तीन प्रकार की होती है। कौन कौन सी ग्रंथि होती है समझना। पहली जो ग्रंथि होती है, इस ग्रंथि को बोला जाता है एक्सोक्राइन ग्लैंड। पहली जो ग्रंथि होती है, इस ग्रंथि को कहा जाता है एक्सोक्राइन ग्लैंड, यानी कि इसे हिंदी में कहते हैं बहिर्स्रावी ग्रंथि। मैं लिखते भी चल रहा हूं हिंदी में भी। इसे बोलते हैं क्या? इसे बोला जाता है बहिर्स्रावी ग्रंथि। बहिर्स्रावी ग्रंथि कहा जाता है, बहिर्स्रावी ग्रंथि कहा जाता है, बहिर्स्रावी ग्रंथि एक्सोक्राइन ग्लैंड कहा जाता है। दूसरी प्रकार की जो ग्रंथि होती है, इस दूसरी प्रकार की ग्रंथि को एंडोक्राइन ग्लैंड कहा जाता है, एंडोक्राइन ग्लैंड कहा जाता है। अब ध्यान से समझिएगा, आपको इस पूरे चैप्टर में इन्हीं को पढ़ना है, एंडोक्राइन को पढ़ना है। लेकिन मैं शुरुआत किया हूं पहले कॉन्सेप्ट से। कॉन्सेप्ट पकड़ लीजिए तो ये तो बहुत छोटी चीज होती है।
एंडोक्राइन ग्लैंड का मतलब होता है अंतःस्रावी तंत्र या अंतःस्रावी ग्रंथि, है ना, अंतःस्रावी ग्रंथि कहेंगे इसे। ग्लैंड लगा है तो ग्रंथि, सिस्टम लग जाएगा तो वही तंत्र हो जाएगा, अंतःस्रावी ग्रंथि। और तीसरी प्रकार की जो ग्रंथि होती है, उस तीसरी प्रकार की ग्रंथि को नाम दिया गया है विज्ञान में क्या, मिक्स्ड ग्लैंड कहा गया है। इसे क्या कहा गया है? मिक्स्ड ग्लैंड कहा गया है। मिक्स्ड ग्लैंड का मतलब क्या होता है? मिक्स्ड ग्लैंड का मतलब होता है मिश्रित ग्रंथि। मिक्स्ड ग्लैंड का मतलब क्या होता है? मिक्स्ड ग्लैंड का मतलब होता है मिश्रित ग्रंथि होता है, मिश्रित ग्रंथि होता है। तो तीन प्रकार के ग्रंथियों को आपको पढ़ना है, तीन प्रकार की ग्रंथियों को आपको समझना है। अब ध्यान से समझते चलना है कि मैंने क्या बताया। मैंने आपको बताया कि मानव शरीर में जब कई ढेर सारी कोशिकाएं एक स्थान पर इकट्ठा होकर विशेष प्रकार के रासायनिक पदार्थों को स्रावित करने लगती हैं तो इस संरचना को ग्रंथि कहा जाता है। कितने प्रकार के रसों को स्रावित करती हैं? तीन प्रकार के रसों को स्रावित कर सकती हैं। इसी वजह से विज्ञान में ग्रंथियां कितने प्रकार की होती हैं? विज्ञान में ग्रंथियां तीन प्रकार की होती हैं। एक होता है एक्सोक्राइन, यानी जिसको बोलते हैं बहिर्स्रावी ग्रंथि, एक होता है एंडोक्राइन, जिसको बोलते हैं अंतःस्रावी ग्रंथि, और एक होता है मिक्स्ड ग्लैंड, यानी इसे बोला जाता है मिश्रित ग्रंथि। अब इनकी विशेषताओं से सवाल खूब पूछा जाता है आपकी परीक्षा में, जबरदस्त तरीके से सवाल बनता है। जरा इन सवालों को देखते हैं और इनकी विशेषताओं को समझते हैं कि इनकी क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। सबसे पहले हम बात करना प्रारंभ करते हैं कि ये जो एक्सोक्राइन ग्लैंड है, यानी ये जो बहिर्स्रावी ग्रंथि है, इस बहिर्स्रावी ग्रंथि की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। ध्यान से समझते चलना। बहिर्स्रावी ग्रंथि की पहली विशेषता यह होती है कि इस बहिर्स्रावी ग्रंथि से जो निकलने वाला जो रस होता है, मैंने कहा आपसे कि अगर किसी भी के नाम के आगे ग्रंथि शब्द आ गया, ग्लैंड शब्द आ गया, तो याद रख लीजिएगा कि उससे कोई न कोई रासायनिक पदार्थ अवश्य स्रावित होता होगा, निश्चित रूप से उससे कोई न कोई रस स्रावित होता होगा। तो बहिर्स्रावी ग्रंथियों से निकलने वाला जो रस होता है, उस रस का नाम क्या है? उस रस का नाम होता है एंजाइम। बहुत महत्वपूर्ण है ये, पेपर उठाकर देखिएगा, पूछा गया है कि एंजाइम को स्रावित करने वाली कौन सी ग्रंथियां होती हैं, तो उत्तर हमारा हो जाएगा बहिर्स्रावी ग्रंथि।
दूसरा सवाल पूछा जाता है कि ऐसी कौन सी ग्रंथियां होती हैं जिनके पास नलिका पाई जाती है, डक्ट पाई जाती है। तो याद रख लीजिएगा कि इन्हीं ग्रंथियों को नलिका युक्त ग्रंथि भी कहा जाता है, नलिका युक्त ग्रंथि भी कहा जाता है। नलिका युक्त ग्रंथि क्यों? क्योंकि ऐसी ग्रंथियां हैं जिनमें नलिकाएं पाई जाती हैं। यानी कि अगर मान लीजिए, सपोज करिए यहां पर कोई एक्सोक्राइन ग्लैंड होगा और यहां पर कोई सेल है, कोई कोशिका है, और अगर इस सेल को एंजाइम की आवश्यकता होगी और ये मान लीजिए ये एक्सोक्राइन है, ये एक्सोक्राइन है यानी कि ये बहिर्स्रावी है, तो याद रख लीजिएगा इस बहिर्स्रावी ग्रंथि के पास क्या होगा, इस बहिर्स्रावी ग्रंथि के पास एक डक्ट होगा, एक नलिका होगी, और इसी नलिका में वो क्या करेगी, वो अपने एंजाइम को सिक्रेट कर देगी और ये एंजाइम इसी नलिका के माध्यम से कहां पे पहुंच जाएगा, सेल के पास पहुंच जाएगा। अपनी नलिका है इसके पास। जैसे आपने बचपन में देखा होगा कि खेत में पानी जब दिया जाता है तो एक क्या होता है, एक मुख्य नाली होती है और उसी नाली के माध्यम से जिस भी खेत में पानी जाना होता है वहां पे पहुंच जाता है। ठीक यही सिस्टम एक्सोक्राइन के साथ में भी है, बहिर्स्रावी ग्रंथि के साथ में भी है। बहिर्स्रावी ग्रंथि के अपनी नलिका है और जहां पे जिस भी तरीके से पहुंचाना होता है पानी पहुंच जाता है। इसके फायदे क्या हैं? इसके फायदे ये हैं कि मान लीजिए 50 मीटर भी कोई आगे खेत है तो वो याद रख लीजिएगा बहुत ढेर सारे खेतों से होके गुजरा तो, लेकिन अन्य खेतों को बिना पानी दिए हुए जहां पर पानी पहुंचाना था वहीं पर पानी पहुंचा। यानी कि एक्सोक्राइन के माध्यम से वांछित कोशिकाओं तक जो भी टारगेटेड सेल होती हैं वहीं तक जो है इन रासायनिक पदार्थों को पहुंचाया जाता है। तो यह बात आपको समझ में आ जानी चाहिए कि नलिका युक्त ग्रंथि किसे कहा जाता है, तो नलिका युक्त ग्रंथि कहा जाता है बहिर्स्रावी ग्रंथियों को। यहां पर जो सवाल बनता है सर्वाधिक, मैं बार-बार कह रहा हूं कि मैं डिस्कस भी करता चलूंगा आपसे कि कैसे आयोग सवाल पूछता है आपसे, उन सारी बिंदुओं को भी मैं बताता चला चल रहा हूं और साथ ही साथ अभी तक जो भी सवाल पूछे गए हैं आपके प्रश्न पत्र में उन सवालों को भी मैं डिस्कस करता रहूंगा कि ये ये सवाल पूछा गया है या ये पूछा जा सकता है। तो उन सारी की सारी चीजों को आपको ध्यान में रखना है। अगर यहां पर बहिर्स्रावी ग्रंथियों के अंतर्गत अगर एग्जाम्पल की बात किया जाए, एग्जाम्पल बहुत महत्वपूर्ण है, याद रख लीजिएगा, एग्जाम्पल बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, सवाल पूछा गया है तो इसमें याद रख लेना जो लार ग्रंथि होती है, जो लार ग्रंथि होती है वह बहिर्स्रावी ग्रंथियों का उदाहरण है। लार ग्रंथि, सेलेवरी ग्लैंड्स, आपको यह पता होना चाहिए कि मानव के शरीर में तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं। वो आगे चलकर आप पढ़ेंगे, समझेंगे। तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं और इन तीन जोड़ी लार ग्रंथियों के नाम की अगर बात किया जाए तो पहला सबलिंगुअल होता है, दूसरा सबमिक्सिलरी होता है और तीसरा पैरोटिड होता है। पैरोटिड जो कि मानव शरीर की सबसे बड़ी लार ग्रंथि होती है। आई रिपीट, सबसे बड़ी लार ग्रंथि, सबसे बड़ी ग्रंथि मैंने नहीं कहा है। सबसे बड़ी ग्रंथि के विषय में अगर बात किया जाएगा तो सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम होता है यकृत, लीवर। लेकिन सबसे बड़ी लार ग्रंथि कौन सी है? वो पैरोटिड है। तो लार ग्रंथि एक प्रकार की ऐसी ग्रंथि है जो एक्सोक्राइन है, याद रख लीजिएगा। इसके बाद अगर बात किया जाए तो अश्रु ग्रंथि, अश्रु ग्रंथि, अश्रु ग्रंथि आपने सुना होगा lacrimal gland, lacrimal gland, lacrimal gland अश्रु ग्रंथियों से क्या निकलता है? आंसू निकलता है। आंसू की अपनी एक इंपॉर्टेंस भूमिका होती है, याद रख लेना। ये आंसू जब निकलते हैं तो ये आपकी आंखों के लिए बड़े फायदे होते हैं, फायदेमंद होते हैं, याद रख लीजिएगा। इनके बहुत ढेर सारे फायदे हैं। कभी-कभी जीवन में रो भी लेना चाहिए। आंसू निकलने से आंखें जो है वो स्वच्छ हो जाती हैं, साफ हो जाती हैं और आंखों में क्या होता है, लिक्विड भरने से आंखों को एक सुरक्षा भी प्रदान होता है। और आंखों के विषय में एक बा-, खास बात और कि जब ये आंसू निकलता है तो आंसू में एक एंजाइम होता है जिसका नाम होता है लाइसोजाइम एंजाइम। लाइसोजाइम एंजाइम पसीने में भी पाया जाता है, आंसू में भी पाया जाता है और लार में, सलाइवा में भी पाया जाता है। लाइसोजाइम की खास बात यह होती है कि अगर लाइसोजाइम किसी भी सूक्ष्म जीव के संपर्क में आया तो उसको वो आसानी से गला सकता है, उसको आसानी से नेस्तानाबूत कर सकता है। तो आंसू निकलना बड़ा फायदेमंद होता है। जीवन में कभी-कभी रो भी लेना चाहिए। अगर ऐसा नहीं हो रहा है जीवन में तो नए-नए संबंध स्थापित करिए, हो सकता है रोने के चांसेस बढ़ जाएं। तो अश्रु ग्रंथि, इसके बाद अगर बात किया जाए तो महिलाओं में दुग्ध ग्रंथि जो होती है, महिलाओं में दुग्ध ग्रंथि, महिलाओं में दुग्ध ग्रंथि, दुग्ध ग्रंथियां भी बहिर्स्रावी ग्रंथियों के उदाहरण है। इसके अलावा स्वेद ग्रंथि, स्वेद ग्रंथि पसीना निकालने वाली ग्रंथि है ना, स्वेट ग्लैंड, स्वेद ग्रंथि यह भी इसी का उदाहरण है। इसके अलावा म्यूकस ग्रंथि है ना, जिसको आप बोलते हैं श्लेष्म ग्रंथि, जिसको आप बोल सकते हैं श्लेष्म ग्रंथि, श्लेष्म ग्रंथि, म्यूकस ग्लैंड कहते हैं। तो ये जो ग्रंथियां हैं, ये सारी की सारी ग्रंथियां बहिर्स्रावी ग्रंथियों के उदाहरण हैं। आपसे जब सवाल पूछा जाएगा ना, तो आपसे यही सवाल पूछा जाएगा कि निम्नलिखित में से ऐसी कौन सी ग्रंथि है जो बहिर्स्रावी ग्रंथि के अंतर्गत नहीं आती, तो आपको ये याद होना चाहिए, ये समझ में आना चाहिए, ठीक है, कि ये लार ग्रंथि, अश्रु ग्रंथि, दुग्ध ग्रंथि, श्वेत ग्रंथि, श्लेष्म ग्रंथि, ये सभी की सभी, श्लेष्म समझ रहे हैं, ये नाक के अंदर, नाक के अंदर, केवल नाक के अंदर नहीं, आहार नाल में भी पाया जाता है। नाक के अंदर एक गीला चिपचिपा पदार्थ स्रावित होता रहता है हमेशा, उसी को म्यूकस कहा जाता है। उसी क्या कहते हैं, म्यूकस कहते हैं। बड़े काम की चीज होती है, याद रख लेना। ये म्यूकस क्या करती है, पहली बात, जब आप श्वास लेते हैं तो ये वायु के फ्रिक्शन से, वायु जब प्रवेश करता है तो नाक के अंदर की जो परत छिल न जाए। कभी-कभी सूखा जुकाम होता है तो आपने इस बात का अनुभव किया होगा अच्छे ढंग से कि सूखा जुकाम होने की स्थिति में यह होता है कि जब आप श्वास लेते हैं और वायु तेजी से प्रवेश करती है तो ये नाक में जलन उत्पन्न होती है। वो नाक में क्या उत्पन्न होती है, जलन उत्पन्न होती है। तो ये बात आपको अच्छे ढंग से पता होना चाहिए कि म्यूकस की बड़ी इंपॉर्टेंट भूमिका है। और जब वायु में ऐसे धूल के कण पाए जाते हों, धुएं के कण पाए जाते हों, जो आपके नाक में प्रवेश करके फेफड़े में प्रवेश कर जाएंगे, तो हो सकता है आपका फेफड़ा प्रभावित हो जाए इससे। इसी वजह से क्या होता है, इसी वजह से ये म्यूकस स्रावित होता है और ये म्यूकस आपके फेफड़े को संक्रमित होने से बचाता है। इसको याद कैसे रखेंगे, इसके लिए एक बात को ध्यान में रखो कि ये लार बाहर निकलता है तो वो दिखाई देता है, अश्रु भी बाहर निकलता है तो दिखाई देता है, दुग्ध भी बाहर निकलता है तो दिखाई देता है, श्वेद भी बाहर निकलता है तो दिखाई देता है, श्लेष्म भी बाहर निकलता है तो दिखाई देता है। इनको आसानी से बाहर निकलते हैं, तो इससे आप रिलेट कर सकते हैं बहिर्स्रावी ग्रंथि है ये। तो जो बाहर निकल सकता है, जो दिखाई दे सकता है, वो बहिर्स्रावी ग्रंथि के अंतर्गत आएगा। ऐसी चीजों को जोड़कर आप याद रख सकते हैं। ऐसा कोई लॉजिक नहीं है याद रख लेना, कोई तर्क ऐसा नहीं है रिलेवेंट के नहीं है ऐसे, लेकिन हां आपका काम हो जाएगा, आपकी परीक्षा में सवाल आपके बन जाएंगे। अब इसके बाद बात करते हैं अंतःस्रावी ग्रंथियों की। तो अंतःस्रावी ग्रंथियां से जो निकलने वाले जो रस होते हैं, अंतःस्रावी ग्रंथियों से निकलने वाले जो रस होते हैं, इन रसों को नाम दिया जाता है क्या, हार्मोन नाम दिया जाता है। Hormone, very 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 important point. सवाल पूछा जाएगा, सवाल पूछा गया है कि हार्मोन को स्रावित करने वाली कोशिका का नाम क्या है, तो हार्मोन को स्रावित करने वाली कोशिका का नाम अंतःस्रावी ग्रंथि होता है, एंडोक्राइन ग्लैंड होता है। एंडोक्राइन ग्लैंड वह ग्लैंड होती है, वह संरचना होती है, वह ग्रंथि होती है जो कि किसको स्रावित करती है, जो कि हार्मोन को सिक्रेट करने में कैपेबल होती है।
और इसकी बात खास ये है, खास क्या है कि ये जो ग्रंथि होती है, इस ग्रंथि को नलिका विहीन ग्रंथि कहा जाता है। इस ग्रंथि का नाम क्या है? इस ग्रंथि का नाम होता है नलिका विहीन ग्रंथि। नलिका विहीन ग्रंथि यानी कि इसे कहा जाता है डक्टलेस ग्लैंड। इसे कहा जाता है डक्टलेस ग्लैंड, नलिका विहीन ग्रंथि कहा जाता है क्योंकि इनमें नलिकाएं नहीं पाई जाती, इनमें नलिकाएं नहीं पाई जाती हैं। ये डक्टलेस ग्लैंड के अंतर्गत आती हैं, नलिका विहीन ग्रंथियों के अंतर्गत आती हैं। यानी कि यहां पे थोड़ी सी चीजों को और मैं जस्टिफाई करने की कोशिश करूं, जैसे ये मान लीजिए एंडोक्राइन ग्लैंड होता तो क्या होता? मान लीजिए ये एंडोक्राइन ग्लैंड है, अगर ये एंडोक्राइन ग्लैंड है और एंडोक्राइन ग्लैंड से निकलने वाला कोई रस है, कोई रस क्यों कहेंगे हम, सीधे सीधे कहेंगे हार्मोन अगर है, अगर हार्मोन सिक्रेट हो रहा है तो ये हार्मोन सेल तक कैसे पहुंचेगा, कोशिकाओं तक कैसे पहुंचेगा? तो याद रख लीजिएगा ये पहुंचेगा, नलिका तो है नहीं, तो जिसके पास नलिकाएं नहीं होती हैं, याद रख लीजिएगा कि वो कोई भी तरल पदार्थ, कोई भी द्रव, वो किस माध्यम से जाता है? वो बाई ब्लड जाता है, यानी कि रुधिर के माध्यम से जाता है, रुधिर के माध्यम से बहा जाता है। तो ये जो हार्मोन होते हैं, याद रख लेना, ये जो हार्मोन होते हैं जो कि एंडोक्राइन ग्लैंड से स्रावित होते हैं, ये हार्मोन कोशिकाओं तक रुधिर के माध्यम से पहुंचते हैं। और ये जो एक्सोक्राइन ग्लैंड से निकलने वाले कौन एंजाइम होते हैं, एंजाइम होते हैं, ये डक्ट के माध्यम से, बाई डक्ट, यानी कि ये नलिकाओं के माध्यम से कोशिकाओं तक पहुंचते हैं। तो ये सवाल बहुत पूछा जाता है, इसको याद रख लीजिएगा, ठीक है। नलिकाओं के माध्यम से कौन पहुंचेगा? नलिकाओं के माध्यम से पहुंचेगा एंजाइम। और ब्लड के माध्यम से कौन पहुंचेगा? ब्लड के माध्यम से पहुंचेगा हार्मोन। हार्मोन को कौन सिक्रेट करेगा? एंडोक्राइन। और एंजाइम को कौन सिक्रेट करेगा? एक्सोक्राइन, ठीक है। कौन सिक्रेट करेगा? एक्सोक्राइन, ठीक है। तो ये पूरी बात, ये पूरी कहानी आपको समझ में आ गई होगी अच्छे से। एक बात वैसे भी समझ लो कि हमारे शरीर में कोई भी चीज एक स्थान से दूसरे स्थान पर अगर जाती है, जिसके पास नलिकाएं नहीं है, तो वो रुधिर के माध्यम से ही जाएंगी। दिमाग में ये कॉन्सेप्ट बना लो, वो रुधिर के माध्यम से ही जा सकती हैं, ब्लड के माध्यम से ही जा सकती हैं, और कोई भी माध्यम दूसरा नहीं है। वो बाय ब्लड ही जाएंगी, याद रख लीजिएगा, बाई ब्लड ही जाएंगी और कोई भी दूसरा माध्यम है ही नहीं। कुछ भी चाहे ऑक्सीजन ले जाना होगा तो ब्लड लेके जाएगा, ग्लूकोज ले जाना होगा तो ब्लड लेके जाएगा, फैटी एसिड ले जाना होगा ब्लड लेके जाएगा, अमीनो एसिड लेके जाना होगा तो ब्लड लेके जाएगा, है ना। कोई भी चीज, दवा, दारू, कुछ भी एक स्थान से दूसरे स्थान पर अगर जा रहा है तो वो किसकी सहायता से जाएगा? वो ब्लड की सहायता से जाएगा। ये बात आपको अच्छे ढंग से, विधिवत ढंग से समझ में आ जाना चाहिए। अब इसके एग्जाम्पल्स में मैं क्या लिखूं, एग्जाम्पल तो बहुत ढेर सारे इसमें आएंगे, अभी मैं आगे बात करूंगा, डिस्कस करूंगा, पूरी की पूरी कहानी ही आपको इसमें पढ़नी है, पूरी की पूरी कहानी ही पढ़नी है। फिर भी एक लिख लीजिएगा, पीयूष ग्रंथि, है ना, पीयूष ग्रंथि यानी कि पिट्यूटरी ग्लैंड इसे कहते हैं। थाइमस ग्रंथि, है ना, थाइमस ग्रंथि, थाइमस ग्रंथि, थाइमस ग्लैंड कहते हैं। तो ये, ये बात याद रख लीजिएगा, ये बात याद रख लीजिएगा। बहुत ढेर सारी ग्रंथि हैं, पीनियल है, पिट्यूटरी है, थाइमस है, एड्रीनल है, टेस्टिस है, ओवरी है, बहुत ढेर सारी ग्रंथियां हैं। उन सारी चीजों को आपको इस पूरे चैप्टर में पढ़ना है। बिल्कुल धैर्य बनाकर, निश्चिंत रहकर सारी चीजों को पढ़ने की कोशिश करिएगा। पेशेंस, परसिवरेंस और कंसिस्टेंसी, ये कुछ ऐसे शब्द हैं जो आपके जीवन को आगे ले जाने में, आपको सफल कराने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। मैं बार-बार कहता हूं अपनी क्लासेस में कि पढ़ना महत्वपूर्ण नहीं होता है, सही डायरेक्शन में पढ़ना महत्वपूर्ण होता है। सफल होने के लिए मेहनत करना आवश्यक नहीं होता है, सही ढंग से मेहनत करना आवश्यक होता है। तो सही ढंग से एक स्ट्रेटजी, एक प्लानिंग होनी चाहिए, एक रणनीति आपके पास होनी चाहिए कि नहीं इसी रणनीति के तहत हम चलेंगे तब हम जाकर सफल हो जाएंगे। नहीं तो सभी लोग अपने अपने स्तर पर मेहनत करते हैं, मेहनत करने में किसी की कोई कमी नहीं है, सभी लोग अपना अपना मैक्सिमम एफर्ट करते हैं, लेकिन सभी लोगों का सिलेक्शन नहीं होता है। सिलेक्शन महज कुछ मुट्ठी भर लोगों का होता है और वो ये लोग हैं जिन्होंने अपने आप को तराशा है, जिन्होंने अपनी कमियों को उजागर किया है, जिन्होंने अपना स्वयं मूल्यांकन किया है। क्योंकि बिना मूल्यांकन किए हुए कोई भी आगे नहीं बढ़ सकता है। अपनी गलतियों को बिना देखे, समझे, दूर किए हुए कोई भी महान नहीं बना है, कोई भी सफल नहीं बना है। हमारे अंदर सबसे बड़ी समस्या ये होती है, हमारे अंदर सबसे बड़ी गलती ये होती है कि हम अपनी गलतियों को नजरअंदाज करने लगते हैं। वो चीज नहीं होनी चाहिए हमारे अंदर, याद रख लीजिएगा। हमें बार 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 अपनी कमियों को देखना है, समझना है, परिमार्जित करना है, तब जाकर हम स्वयं निर्माण की पद्धति में आते हैं और स्वयं निर्माण ही सफलता की सबसे बड़ी कुंजी होती है। आपको अपने आप को निर्मित करना है और इस निर्मित करने की कड़ी में आपको ये देखना पड़ेगा, आपको ये समझना पड़ेगा कि नहीं आपसे भूल कहां पे हो रही है, आपसे गलती कहां पे हो रही है, वो कौन सा पॉइंट है जो आपसे छूट रहा है, तब जाकर आप जीवन में बहुत अच्छा कर पाएंगे। याद रख लीजिए। अब यहां पे आगे हम इस पे बात करेंगे, ठीक है, आगे इसके एग्जाम्पल पे हम बात करेंगे, पूरा का पूरा चैप्टर ही भरा पड़ा है, ठीक है। तो ये एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन आपने समझ लिया अच्छे ढंग से, ठीक है। अब मैं बात करने चल रहा हूं मिक्स्ड ग्लैंड पे, यानी कि तीसरी जो ग्रंथि है उस तीसरी ग्रंथि पे मैं बात करने चल रहा हूं, यानी कि मैं मिक्स्ड ग्लैंड पर बात करने चल रहा हूं। मिक्स्ड ग्लैंड मिश्रित ग्रंथि, मिक्स्ड ग्लैंड यानी कि मिश्रित ग्रंथि, ठीक है। नाम ही है इसका मिक्स्ड ग्लैंड, नाम ही है इसका क्या, मिश्रित ग्रंथि। तो इसको मैं अगल, अलग स्लाइड पे ले लेता हूं ताकि चीजें और भी अच्छे ढंग से स्पष्ट हो पाए, ठीक है। मिक्स्ड ग्लैंड की जहां तक बात है तो याद रख लेना, नाम ही है इसका मिक्स्ड, और मिक्स्ड कोई भी चीज होती है, मिक्स्ड कोई भी चीज होती है तो याद रख लीजिएगा उसमें दो या दो से अधिक चीजों का समावेश होता है, तभी वो मिश्रित होती है, है ना। अगर आप कहते हैं मिश्रित रंग तो इसका मतलब है कि कई ढेर सारे रंग उसमें मिले होंगे, तब जाकर ही वह मिश्रित बनी होगी, ऐसे तो मिश्रित बन नहीं पाएगी, है ना। तो ये मिक्स्ड ग्लैंड किससे किससे मिश्रित है? ऐसी ग्रंथि, ऐसी ग्रंथि जो एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन दोनों की भांति व्यवहार करती है। ऐसी ग्रंथि जो क्या करती है, जो एक्सोक्राइन की भांति भी व्यवहार करती है, जो एक्सोक्राइन की भांति भी व्यवहार करती है, यानी कि यह बहिर्स्रावी ग्रंथि की भांति भी व्यवहार करती है, और जो एंडोक्राइन ग्रंथि की भांति भी व्यवहार करती है, यानी कि जो अंतःस्रावी ग्रंथि की भांति भी व्यवहार करती है। तो ऐसी जो ग्रंथि होती है, ऐसी ग्रंथि को हम बोलते हैं मिक्स्ड ग्लैंड। तो एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन दोनों ग्रंथियों की भांति व्यवहार करने वाली जो ग्रंथि होती है, इस ग्रंथि को ही बोलते हैं मिक्स्ड ग्लैंड। अब यहां पे एक खास बात और ध्यान से समझना, अच्छे ढंग से समझते चलिएगा। ये जो एक्सोक्राइन ग्लैंड होती है, अगर पूछा जाए मिक्स्ड ग्लैंड का सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल क्या है, तो याद रख लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट करके लिख लीजिएगा, अग्नाशय, यानी कि पैंक्रियाज, अग्नाशय। अग्नाशय इसका बहुत बेहतरीन उदाहरण है और इसको याद रख लीजिएगा क्योंकि बहुत बार सवाल पूछा गया है आपके पेपर में कि मिश्रित ग्रंथि निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि मिश्रित ग्रंथि का उदाहरण है, तो अग्नाशय है। अग्नाशय के विषय में एक खास बात और इससे कुछ मिलता जुलता स्टेटमेंट ये है कि अगर पूछा जाए कि मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, पहले तो यकृत हो गई, लेकिन अगर पूछा जाए दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, तो दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम होता है अग्नाशय। इस बात को भी याद रख लेना। देखो मैं पढ़ाता हूं तो चीजों को मैं रिलेट करना सिखाता हूं आपको, चीजों को रिलेट करते भी रहिए, वो आपके जीवन के लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। एक अच्छे कंपटीटर में ये विशेष गुण होना चाहिए कि अगर वो कोई भी चीज पढ़ रहा है और उससे संबंधित कोई चीज पढ़ा हुआ है तो तुरंत कनेक्टिविटी होनी चाहिए एक दूसरे में। अगर ग्रंथि शब्द आया किताब में तो ग्रंथि में यह भी समझ में आना चाहिए कि सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है, सबसे छोटी ग्रंथि कौन है, मिश्रित ग्रंथि कौन है, दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है, सबसे बड़ी लार ग्रंथि कौन है। ला के पटक दो एक ही जगह पे, एक ही जगह पर उसको कॉपी पेन को लाकर वहीं पर रख दो। अब कंफ्यूज नहीं करेगा आपको जीवन में, है ना। कंफ्यूजन से अगर बचना है तो सारी चीजों को, जो जो चीजें आपको कंफ्यूज कर रही है एक जगह पे लाओ, उसको एक स्थान पे लाओ और उसके बाद पढ़ो, सीक्वेंस में लाओ, कभी नहीं करेगा कंफ्यूज आपको। तो जैसे सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? यकृत। दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? अग्नाशय। मिश्रित ग्रंथि कौन है? अग्नाशय। सबसे बड़ी लार ग्रंथि कौन है? पैरोटिड। ठीक है। सबसे छोटी ग्रंथि कौन है? पिट्यूटरी, यानी कि पीयूष ग्रंथि, है ना। कुछ किताबों में पीनियल भी ग्रंथि लिखा जाता है, तो अभी मैं उस पर बात करूंगा क्यों ऐसा होता है। अब अगर अग्नाशय को एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन यानी कि बहिर्स्रावी और अंतःस्रावी दोनों ग्रंथियों की बा, आ, बात कहा जा रहा है कि ये दोनों की भांति व्यवहार करता है तो होगा, तो इसके पीछे एक लॉजिक होगा। अगर मैं ये बता दूं कि ये अग्नाशय एक्सोक्राइन की भांति व्यवहार करता है तो इसका मतलब है कि वह एंजाइम को भी सिक्रेट करता होगा और साथ ही साथ किसको सिक्रेट करता होगा? हार्मोन को भी सिक्रेट करता होगा, हार्मोन को सिक्रेट करता होगा, है ना। इसका मतलब यही हुआ सीधा सा कि अगर भाई ये मिश्रित है और ये एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन की भांति व्यवहार कर रहा है तो इसका मतलब ये हुआ ना कि वो एंजाइम की भी एंजाइम को भी सिक्रेट कर रहा होगा, स्रावित कर रहा होगा और हार्मोन को भी स्रावित कर रहा होगा। यस, बिल्कुल यही है। जैसे हम कहते हैं ना कि भारत की अर्थव्यवस्था, आप कहते हैं ना कि एक मिश्रित अर्थव्यवस्था है। क्यों? क्योंकि अर्थव्यवस्थाएं दो होती हैं, एक पूंजीवादी एक होती है, एक समाजवादी होती है। तो भारत पूंजीवादी और समाजवादी दोनों का मिश्रित रूप है, दोनों को उसने अडॉप्ट किया है। तो अगर अग्नाशय को हम मिश्रित ग्रंथि कह रहे हैं तो इसका दूसरा अर्थ ये हुआ, दूसरा पर्याय ये हुआ कि वो एंडोक्राइन की भी बात व्यवहार कर रहा है और वो एक्सोक्राइन की बात व्यवहार कर रहा है, वो हार्मोन को भी स्रावित कर रहा होगा, वो एंजाइम को भी स्रावित कर रहा होगा। अब अगर हम बात करें एंजाइम की, कौन कौन से एंजाइम को स्रावित करता है, ठीक है, तो एक बात याद रख लेना, इससे तीन एंजाइम स्रावित होते हैं, इससे तीन एंजाइम स्रावित होते हैं। वो तीन एंजाइम कौन है? पहला जो एंजाइम है उसका नाम है ट्रिप्सिन।
पहला जो एंजाइम है उसका नाम क्या है? ट्रिप्सिन। पहला जो एंजाइम है उसका नाम है ट्रिप्सिन। दूसरा जो एंजाइम है इसका नाम है एमाइलेज, एमाइलेज, एमाइलेज। और तीसरा जो है उसका नाम है लाइपेज। तीसरा जो है इसका नाम है लाइपेज। एक बात याद रख लीजिएगा हमेशा अभी से कि कहीं भी अगर लास्ट में एज लग गया तो कसम खा लीजिए कि वो क्या होगा, वो एंजाइम ही होगा। अगर लास्ट में कहीं भी एज लग गया तो एज का मतलब हो गया क्या कि वो एंजाइम होगा। एंजाइम की भांति ही वह व्यवहार करेगा, एंजाइम ही हो सकता है वह, ठीक है। इस बात को हमेशा याद रख लीजिएगा। और अगर याद रख लीजिएगा वो ओज लग गया लास्ट में, ये एज और ओज में बड़ा कंफ्यूजन होता है। ओज, तो ओज का मतलब होता है शर्करा। ओज का मतलब क्या होता है? ओज का मतलब होता है शर्करा, शुगर होता है जो स्वाद में मीठी होती है, जैसे लैक्टोज, जैसे माल्टोज, जैसे सुक्रोज, है ना। अगर लास्ट में ओज लगा तो ओज का मतलब क्या हुआ? ओज का मतलब हो गया कि वो शर्करा है और वो स्वाद में हमेशा और हमेशा मीठी ही लगेगी। इस बात को याद रख लेना अच्छे ढंग से, वो स्वाद में हमेशा क्या लगेगी? मीठी ही लगेगी। तो एज और ओज में एक बड़ा कंफ्यूजन होता है। अगर लैक्टेज रहेगा, माल्टेज रहेगा, लाइपेज रहेगा, एमाइलेज रहेगा, तो ये क्या है? ये एंजाइम है। और एंजाइम के विषय में एक बात याद रख लेना, अभी मैं आगे बात करूंगा कि एंजाइम आपके डाइजेशन की प्रक्रिया में, आपके पाचन की प्रक्रिया में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाने का कार्य कौन करता है? ये एंजाइम्स करते हैं। अब यहां पे अगर मैं ये बता दूं, समझा दूं कि इससे हार्मोन भी निकलता है, तब ये बात पूरी तरीके से पुख्ता हो जाएगी, पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगी कि हाँ भाई ये अग्नाशय मिश्रित ग्रंथि है। तो याद रख लीजिएगा, इससे एक हार्मोन निकलता है, वो बड़ा ही महत्वपूर्ण है, है ना, बड़ा ही महत्वपूर्ण है। और उस हार्मोन का नाम क्या है? इंसुलिन, ठीक है। एक हार्मोन निकलता है, आप सभी लोग जानते होंगे, और उसका नाम क्या है? इंसुलिन। हालांकि अल्फा, बीटा, गामा तीन कोशिकाएं होती हैं और तीनों से अलग-अलग हार्मोन निकलते हैं। जैसे अल्फा से ग्लूकेगॉन निकलता है, बीटा से ये जो इंसुलिन स्रावित होती है, इंसुलिन जो स्रावित होती है वो बीटा सेल से स्रावित होती है। किससे स्रावित होती है? बीटा सेल से। अग्नाशय की बीटा सेल से इंसुलिन स्रावित होता है। इंसुलिन के संदर्भ में बहुत ढेर सारी बातें जो आपको याद रखनी चाहिए वो ये है कि ये जो इंसुलिन होता है, ये जो इंसुलिन होती है, ये कहां से स्रावित होता है? तो ये स्रावित होता है अग्नाशय से। कहां से स्रावित होता है? अग्नाशय से।
अग्नाशय में कहां से? तो याद रख लीजिएगा लैंगरहैंस की द्वीपिकाओं से, लैंगरहैंस की द्वीपिकाओं से। लैंगरहैंस की द्वीपिकाओं में कहां से? तो याद रख लीजिएगा बीटा सेल से, बीटा सेल से। इंसुलिन की खोज किसने किया था? तो याद रख लीजिएगा बैंटिंग तथा वेस्ट ने, बैंटिंग तथा वेस्ट ने किया था। ये कार्य कहां पे करता है, किस संरचना पे, किस अंग पे? तो याद रख लीजिएगा लीवर पर कार्य करता है, यकृत पे कार्य करता है। तो जब कार्य करता है तो ये क्या करता है? तो ये कार्य करता है तो ये ग्लूकोज को, ग्लूकोज को किसमें कन्वर्ट करता है? ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करने का कार्य करता है। ग्लूकोज से ग्लाइकोजन कन्वर्ट करने की जो जिम्मेदारी दी गई है वो किसको दी गई है? इंसुलिन को दिया गया है। तो जब इसकी कमी हो जाती है तो क्या होता है? तो जब इसकी कमी हो जाती है तो कमी होने से क्या होता है? ग्लूकोज से ग्लाइकोजन नहीं परिवर्तित होता है, जिससे ग्लूकोज बढ़ जाएगा। और जब ग्लूकोज बढ़ जाता है तो इसी स्थिति को नाम दिया गया है विज्ञान में क्या, कि व्यक्ति को क्या हो गया है? मधुमेह हो गया है, है ना, मधुमेह हो गया है। इस व्यक्ति को क्या हो गया है? डायबिटीज हो गया है। इस व्यक्ति को क्या हो गया है? इस व्यक्ति को शुगर हो गया है। मधुमेह, डायबिटीज या क्या हो गया है? या शुगर हो गया है। और एक बात और, इंसुलिन में एक और एक तत्व पाया जाता है जिस तत्व का नाम होता है जिंक, जिंक। और एक बात और याद रख लेना कि ये इंसुलिन जो होता है ये डहेलिया के वृक्ष से प्राप्त किया जा सकता है, डहेलिया के वृक्ष से, है ना। इतने ढेर सारे पॉइंट इंसुलिन के संदर्भ में बनता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रख लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। बड़ा ही जबरदस्त सवाल यहां से बनता है। इसमें मैंने एक भी ऐसी बात नहीं लिखी है। अगर आपका एक अपना बौद्धिक स्तर होगा निश्चित रूप से, तो आप सभी लोग पेपर को एनालिसिस करते होंगे, पेपर को सॉल्व करते होंगे। आप लोग जरूर कमेंट्स में बताने का प्रयास करिएगा क्या इसमें ऐसी कोई भी बात है जो कम से कम दो बार, चार बार, पांच बार सवाल न बना हुआ, सारे के सारे सवाल बना हुआ है। इसी पैटर्न की मैं बात कर रहा था, इसी तरीके की मैं बात कर रहा था कि अगर इंसुलिन आए ना तो वो पूरा घूम जाना चाहिए। ये सारे पॉइंट्स, ये सारे के सारे बिंदु जो है ना आपके दिमाग में पूरी तरीके से क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज घूम जाना चाहिए। कहां से सवाल बनाएगा यार, उसकी भी एक अपनी क्षमता है, उसका भी अपना एक दायरा है ना। एक बार अच्छे से पढ़ डालो, एक बार मोक्ष की प्राप्ति कर लो, है ना। उसके बाद क्या होगा, इन जितनी भी भौतिक जो सुख हैं, इन भौतिक सुखों का आनंद आप त्याग देंगे। एक बार मोक्ष की प्राप्ति कर लो, एक बार अच्छे से रिसाइकिल करके अच्छे से पढ़ लो। अच्छे से पढ़ लोगे ना तो बात बन जाएगी बेहतरीन तरीके से।
ठीक है। अब यहां पे मैं बात कर रहा था, मैं देखो अभी मैं एंडोक्राइन सिस्टम पे मैं आया ही नहीं हूं, ठीक है। अभी मैं बस केवल और केवल आपको तारुफ करा रहा हूं इस पूरे चैप्टर से। अभी केवल और केवल मैं आपको बता रहा हूं, समझा रहा हूं कि कैसे और कैसे किस तरीके से ये चैप्टर आपको पढ़ना है। तो एंडोक्राइन से हार्मोन निकलेगा और हार्मोन के रूप में इंसुलिन को बस याद रख लेना। तो इस अग्नाशय से हार्मोन भी स्रावित हुआ, इस अग्नाशय से एंजाइम भी स्रावित हुआ, और इन दोनों के स्रावण होने से एक बात तय हो गई, और वो बात क्या तय हुई? वो बात ये तय हो गई कि ये अग्नाशय एक प्रकार की मिक्स्ड ग्लैंड है, अग्नाशय एक प्रकार की मिश्रित ग्रंथि है, है ना। इस बात को ये पूरी तरीके से पुख्ता हो गया। तो ये बात एकदम क्लियर हो गई कि ये जो मैं आपको रूपरेखा बता रहा हूं तो इसमें एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल हो जाएगा, और वो एग्जाम्पल क्या होगा? वो एग्जाम्पल होगा अग्नाशय। वो एग्जाम्पल क्या होगा? वो पैंक्रियाज होगा। पैंक्रियाज एक प्रकार की मिक्स्ड ग्लैंड होगी, एक प्रकार की मिश्रित ग्रंथि होगी, ठीक है। तो एक बार फिर से सारी चीजों को मैं रिलेट कर रहा हूं, ध्यान से सुनना। मैंने आपसे सबसे पहले क्या बताया? सबसे पहले मैंने आपको बताया कि जब हमारी कोशिकाओं में, जब हमारी बहुत ढेर सारी कोशिकाएं एक गांठनुमा संरचना में तब्दील हो जाती हैं, बदल जाती हैं, और इनसे विशेष प्रकार के रासायनिक पदार्थ स्रावित होने लगते हैं, तो ऐसी संरचना को विज्ञान में क्या नाम दिया गया है? ग्रंथि नाम दिया गया है, ग्लैंड्स कहा गया है। ये ग्लैंड्स कितने प्रकार के होते हैं? There are three types of gland present in human body. First known as exocrine gland, बहिर्स्रावी ग्रंथि, and second one is endocrine glands, यानी कि अंतःस्रावी ग्रंथि, and third and last mixed gland, यानी कि मिश्रित ग्रंथि। इनकी अलग-अलग विशेषताएं क्या हैं? तो इनकी अलग-अलग विशेषताओं को मैंने चर्चा किया कि एक्सोक्राइन बहिर्स्रावी ग्रंथि से एंजाइम निकलेगा, ये नलिका युक्त हैं तो नलिकाओं के माध्यम से ही ये ट्रेवल करेंगी एक कोशिका से दूसरी कोशिका तक। इसके एग्जाम्पल्स में लार ग्रंथि, अश्रु ग्रंथि, दुग्ध ग्रंथि, श्वेत ग्रंथि और श्लेष्म ग्रंथि आता है, म्यूकस ग्लैंड आता है। जबकि एंडोक्राइन ग्लैंड से निकलता है हार्मोन, और हार्मोन जो निकलता है वो नलिका विहीन ग्रंथि है, और नलिका विहीन ग्रंथि है तो मैंने आपको बताया कि वो किसके माध्यम से जाएगी, वो बाय ब्लड के माध्यम से, रुधिर के माध्यम से जाएगी एक स्थान से दूसरे स्थान पर। और मिक्स्ड ग्लैंड, मिश्रित ग्रंथि में कौन है? अग्नाशय। तो ये पूरी की पूरी कहानी आपने समझ लिया। अब यहां पर एक बात जो आपको समझ में आना चाहिए वो ये कि दो शब्द आपको बड़े परेशान कर रहे होंगे, है ना। एक शब्द कौन सा है? ये एंजाइम, और दूसरा ये है हार्मोन। एंजाइम और क्या हार्मोन, ये दो शब्द बार बार आएंगे आपके जहन में। एंजाइम और हार्मोन ये दोनों प्रकार के रासायनिक पदार्थ हैं। एंजाइम भी एक प्रकार का रासायनिक पदार्थ होता है और हार्मोन भी एक प्रकार का रासायनिक पदार्थ होता है। एंजाइम भी एक प्रकार का रासायनिक पदार्थ होता है और हार्मोन भी एक प्रकार का रासायनिक पदार्थ होता है। एंजाइम और हार्मोन में बहुत ढेर सारी समानताएं भी हैं, बहुत ढेर सारी असमानताएं भी हैं। तो पहले हम बात कर लेते हैं समानता पर, सिमिलरिटीज पर, उसके बाद हम बात कर लेंगे असमानता पर, डिसिमिलरिटीज पर। पहले समानता को देख लेते हैं, क्या समानता होती है। बहुत ढेर सारी समानताएं भी है, बहुत ढेर सारी असमानताएं भी हैं। आपसे कहते हैं ना कि क्या आपके शरीर में कोई केमिकल लोचा हो रहा है? यस, हमारे शरीर में केमिकल लोचा हो रहा है और उसी केमिकल लोचे का नाम है एंजाइम और हार्मोन। एंजाइम और हार्मोन आपके पूरे शरीर को प्रभावित करते हैं। आप कैसा सोचेंगे, आप पॉजिटिव रहेंगे कि आप नेगेटिव रहेंगे, कि आप लंबे होंगे, आप काले होंगे, आप गोरे होंगे, आप मूर्ख होंगे, बुद्धिमान होंगे, आपका पाचन कैसा रहेगा, ये सारी की सारी बातें एंजाइम्स और हार्मोन तय करते हैं। अभी मैं आगे जब आपको समझाऊंगा, बताऊंगा, तो आपको लगेगा कि वास्तव में ये मानव शरीर कितना अद्भुत है, कितना अकल्पनीय है, कितना अविश्वसनीय है। आपको लगेगा कि नहीं, ये ह्यूमन फिजियोलॉजी, मानव के शरीर के अंदर ये जितने भी हार्मोन हैं, एंजाइम्स हैं, हार्ट है, लंग्स है, किडनी है, ये कितने बेहतरीन तरीके से बिना नाराज हुए आपके लिए अनथक कार्य करते हैं, कभी भी थकते नहीं हैं, लगातार वो आपके लिए कार्य करते हैं। वो आपसे कभी भी नाराज नहीं होते हैं, वो कभी भी आपसे शिकायत नहीं करते हैं कि भाई थोड़ा सा आज आराम कर लूं। हार्ट कभी कहता है क्या कि एक मिनट के लिए थोड़ा सा आराम कर लें? अगर ऐसा होता तो बड़ा लंबा चौड़ा भूचाल आ जाता जीवन में, है ना। तो याद रख लीजिएगा, समानताएं बहुत ढेर सारी हैं। समानताएं कौन कौन सी हैं, पहले समानता को देख लेते हैं। देखो, समानता यह है कि दोनों मानव शरीर में पाए जाने वाले एक रासायनिक पदार्थ हैं, रासायनिक पदार्थ हैं, दोनों रासायनिक पदार्थ होते हैं, पहली चीज। दूसरी बात याद रख लीजिएगा, ये दोनों घुलनशील होते हैं, सॉल्यूबल होते हैं, आसानी से ये घुल जाएंगे, घुलनशील होंगे। तीसरी बात याद रख लेना कि इन दोनों की आवश्यकता मानव शरीर को अति सूक्ष्म होती है, यानी कि बहुत ज्यादा नहीं चाहिए, एक लीटर दो लीटर ऐसा नहीं होता है, बहुत कम मात्रा में इनकी आवश्यकता होती है, है ना। और तीसरी और सबसे खास बात जो सवाल बनता है, याद रख लीजिएगा कि इन एंजाइम्स और हार्मोन को कभी भी बाहर से हम नहीं प्राप्त कर सकते। ऐसा नहीं है कि ये हार्मोन कम प्राप्त है या ये एंजाइम कम बना हुआ है तो हम बाहर से लेके आए एक किलो सेब या केला या अमरूद और इससे हमारी पूर्ति होगी, नहीं। जैसे विटामिन को आपने देखा होगा कि विटामिन खाद्य पदार्थों पर निर्भर करता है। खाद्य पदार्थ आप खाते रहते हैं तो वो विटामिन की आपूर्ति आपको होती रहती है। लेकिन याद रख लीजिएगा, ये जो होती हैं ये मानव शरीर की कोशिकाओं द्वारा निर्मित होती हैं। मानव शरीर की कोशिकाओं, मानव शरीर की कोशिका के द्वारा निर्मित होती है, कोशिका के द्वारा निर्मित होती है, मानव शरीर की कोशिकाओं के द्वारा निर्मित होती है और इन्हें बाहर से नहीं प्राप्त किया जा सकता, ठीक है, बाहर से नहीं प्राप्त किया जा सकता। तो ये कुछ समानताएं हो गई, ठीक है, एंजाइम और हार्मोन में कुछ समानताएं हो गई। अब इनकी जरा डिसिमिलरिटीज पर बात कर लेते हैं, इनकी असमानताओं पर भी आप जो है बात कर लेंगे तो अच्छा रहेगा। इनकी डिसिमिलरिटीज क्या है, इनकी असमानताएं क्या है, क्योंकि समानता और असमानताएं दोनों अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तभी चीजें जो है एकदम क्रिस्टल क्लियर होगी। तो अगर इनकी असमानता पर बात करें, असमानता पर बात करें, इनकी डिसिमिलरिटीज पर बात करें तो बहुत ढेर सारी डिसिमिलरिटीज हैं। जैसे, जैसे अगर बात किया जाए एंजाइम की, तो एंजाइम्स जो होती हैं, असमानता मैं इधर लिख दे रहा हूं कि एंजाइम और हार्मोन में क्या असमानता है। अगर असमानता की बात किया, असमानता की बात किया जाए तो ये असमानताएं बहुत हैं एंजाइम और हार्मोन में। एंजाइम और हार्मोन में बहुत ढेर सारी असमानताएं भी हैं और इन असमानताओं के लिहाज से आप बहुत क्रिस्टल क्लियर इन दोनों को समझ सकते हैं। पहला असमानता क्या है? पहली असमानता तो यही है कि एंजाइम जो होता है उसको स्रावित करने वाला कौन होता है? एक्सोक्राइन होता है, बहिर्स्रावी होता है। और इसको स्रावित करने वाला कौन होता है? एंडोक्राइन होता है, एंडोक्राइन होता है, ठीक है। ये पहली असमानता। दूसरी असमानता क्या है? इनके पास डक्ट पाई जाती है और ये आप कह सकते हैं कि ये क्या होती हैं? ये डक्टलेस होती हैं। ये क्या होती हैं? डक्टलेस होती हैं। दो असमानताएं। तीसरी असमानताएं क्या होती हैं? तीसरी असमानताएं होती हैं, ये मानव शरीर की सभी सेल के द्वारा, सभी कोशिकाओं के द्वारा स्रावित होती हैं। और याद रख लीजिएगा कि ये क्या होती हैं? ये विशेष कोशिकाओं के द्वारा स्रावित होती हैं, ये विशेष सेल के द्वारा स्रावित होती हैं। अगर सोमैटोट्रॉपिक हार्मोन, ग्रोथ हार्मोन स्रावित होना होगा तो वो पिट्यूटरी के द्वारा ही स्रावित होगा, thyroid, thyroid, thyroxine thyroid gland से ही स्रावित होगा। लेकिन पसीना निकलना है, श्वेत ग्रंथि सारे अंगों से निकल सकता है। तो याद रख लीजिएगा ये प्रत्येक सभी सेल से निकलती है, जबकि ये विशेष सेल से निकलती है। एंजाइम्स की विषय में याद रख लेना, ये कई बार प्रयुक्त हो सकती हैं, कई बार, कई बार उपयोग में लाई जा सकती हैं, कई बार उपयोग में लाई जा सकती हैं, कई बार उपयोग में लाई जा सकती हैं, कई बार उपयोग में लाई जा सकती हैं। जबकि याद रख लीजिएगा, याद रख लीजिएगा कि यह केवल और केवल एक बार ही प्रयोग में लाया जा सकता है, केवल और केवल एक बार ही प्रयोग में लाया जा सकता है। एंजाइम के विषय में एक पॉइंट और याद रख लीजिएगा कि सभी एंजाइम मूलतः प्रोटीन होते हैं। बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, याद रख लीजिएगा। क्या होता है, ये सभी एंजाइम, सभी एंजाइम मूलतः प्रोटीन होते हैं, मूलतः प्रोटीन होते हैं। सभी एंजाइम मूलतः क्या होते हैं, प्रोटीन होते हैं। बड़ा ही महत्वपूर्ण ये पॉइंट है। अगर पेपर आप उठाकर देखेंगे कम से कम 10 बार ये सवाल पूछा होगा कि सभी एंजाइम मूलतः क्या होते हैं, तो सभी के सभी एंजाइम मूलतः प्रोटीन होते हैं। और याद रख लीजिएगा यहां पर यह बिंदु कि ये क्या होते हैं, प्रोटीन के अलावा अन्य पदार्थों से भी निर्मित होते हैं, अन्य पदार्थों से भी निर्मित होते हैं। ठीक है, तो ये पूरी की पूरी कहानी थी, ये पूरी की पूरी बात थी। आशा करूंगा कि पूरी चीज एकदम क्रिस्टल क्लियर, शीशे की तरह साफ एवं स्पष्ट आपको हुई होगी। तो आज की इस पूरे क्लास में मैंने आपको एक मूलभूत अवधारणात्मक समझ विकसित करने की कोशिश किया एंडोक्राइन सिस्टम के विषय में, ठीक ना। सबसे पहले मैंने अभी तक इस पूरे शुरुआत तो मैंने किया अंतःस्रावी तंत्र, लेकिन अभी मैंने इस चैप्टर को वास्तव में शुरू किया ही नहीं है। अभी मैंने केवल और केवल आपको बेस तैयार किया है कि ये ग्रंथि क्या होती है, ग्रंथियां कितनी प्रकार की होती हैं, इन ग्रंथियों से सवाल कैसे बनते हैं, है ना। उसके बाद ये जो अंतःस्रावी और बहिःस्रावी ग्रंथियों से निकलने वाले जो एंजाइम्स और हार्मोन हैं, इनके बीच में क्या सिमिलरिटीज है, क्या डिसिमिलरिटीज है, क्या समानता है, क्या असमानताएं हैं, इस पे मैंने बात किया। और उसके पश्चात मैंने इसकी महत्वपूर्ण भूमिका पर बात किया। नेक्स्ट लेक्चर में मैं बात करूंगा पूरी तरीके से एंडोक्राइन ग्लैंड पे कि मानव शरीर में कौन-कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथियां पाई जाती हैं और वो आपके जीवन में कैसे प्रभावित करती हैं, आपके जीवन में कितना महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। तो आगे हम देखेंगे अगले एपिसोड में सारी की सारी बातें। आशा करूंगा क्लास बहुत बेहतरीन ढंग से आपको समझ में आया होगा। थैंक यू, नमस्कार, जय हिंद।